गेम चेंजर है ये ग्रंथ। जो आदमी भगवत गीता एक बार पढ़ लेना, उसके बाद से कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं, जिंदगी भर का एडिक्शन। एक मूवी को दूसरी बार नहीं देख सकते आप जिंदगी में, लेकिन भगवत गीता को जिंदगी भर लगातार हर जन्म में पढ़ सकते हो और आपको लगेगा हर बार कि फ्रेश सबसे पावरफुल ग्रंथ है। ये ताकत है भगवत गीता की। आज dhritrashtra को बोलते हैं कार, ये एक, एक, एक नया सिंड्रोम है, एक बीमारी है dhritrashtra, इसको बोलते हैं कारपेट के नीचे सिंड्रोम। क्या बोलते हैं? क्या होता है ये कारपेट के नीचे सिंड्रोम? कभी काम वाली बाई को देखा है? dhritrashtra में और काम वाली बाई में कॉमनैलिटी बताता हूं आपको। अपमान करने के लिए नहीं बोलूंगा, पर रिपोर्ट करने के लिए बताऊंगा कि काम वाली बाई की अगर नजर हट जाती है और देखती है कुछ गंदगी है तो चलते चलते साफ करते करते कारपेट के नीचे छोड़ के निकल जाती है, नहीं तो लंबा काम करना पड़ेगा। क्या मेरी बात समझ आ रही है? ऑर्गेनाइजेशंस में ऐसा बहुत होता है, सामने आपके कंपनी में गलती हो रही है, भारी गलती हो रही है, लेकिन लीडर चुप रहता है। अरे अभी बता दूंगा तो डांट पड़ेगी, बता दूंगा तो मुझे काम करना पड़ जाएगा, अरे बता दूंगा तो खुद ही सॉल्व करना पड़ जाएगा, तो चुप रहता है। हाथ आगे लाइए कारपेट के नीचे। तो जब आप कारपेट खोलते हो कीड़े ही कीड़े निकलते हैं। कुछ महीनों के बाद जब आप कारपेट खोलते हो कीड़े ही कीड़े निकलते हैं। देखा आपने, छोटे छोटे कीड़े, मिट्टी, गंदगी निकलती है। dhritrashtra वाज प्रैक्टिसिंग कारपेट के नीचे सिंड्रोम। हाथ आगे लाइए, कैसे? देख रहे हैं सब गलत हो रहा है लेकिन चुप बैठे, जो गलती हो रही है कारपेट के नीचे डाल के चुप। उनको चैलेंज किया था विदुर ने, पहले ही चैलेंज किया था उनको, उधर के सबसे इंटेलिजेंट लोगों ने चैलेंज किया कि Dhritarashtra is blind, he should not be made the king. Dhritarashtra को राजा नहीं बनाना चाहिए। और dhritrashtra अपने, अगर वो चेयरमैन है बोर्ड के और देख रहे हैं कि बोर्ड में दोनों प्रकार के मेंबर्स हैं, मेरे बोर्ड में शकुनी भी अवेलेबल है which is the evil one, और मेरे बोर्ड में भीष्म पितामह भी अवेलेबल है who is the gentle one, I should listen to both of them, लेकिन मैं सुन नहीं रहा हूं भीष्म पितामह को। यानी कि बोर्ड में एडवाइजर तो बुद्धिमान थे, लेकिन मैं उन एडवाइजर की एडवाइजरी ले नहीं रहा। हाथ आगे लाई, क्यों? मैं और मेरा, मैं और मेरा, मैं dhritrashtra, मेरा पुत्र दुर्योधन, हमको सब कुछ मिलना चाहिए। सोसाइटी के अंदर जब भी ये dhritrashtra सिंड्रोम रहेगा, nepotism बढ़ेगा। और वो nepotism क्या है? आज एंटरप्रेन्योर अपने इनकेपेबल बच्चों को आगे बिजनेस से बढ़ाना चाहते हैं, पॉलिटिकल लीडर्स भी यही करते हैं, कॉम्पिटेंट आदमी पीछे रह जाता है। आज सोसाइटी में डॉक्टर्स, जजेस, लॉयर्स, चार्टर्ड अकाउंटेंट कई दफा ऐसा करते हैं कि जहां पे वो ऐसे एक आदमी को आगे बढ़ाते हैं, उसको पोस्ट देते हैं, पोजीशन देते हैं, इससे नेशन सफर करता है, इससे साम्राज्य, पूरा साम्राज्य सफर करता है। और स्टीव जॉब्स का हमेशा कहना है कि reason that privately owned company doesn't last beyond three generation, दादा पिता पुत्र के बाद खत्म हो जाती है प्राइवेटली ओन्ड कंपनी ज्यादातर। हाथ आगे लाए, क्यों? क्योंकि सीईओ के नाम के पीछे पिता का सरनाम लगाए, सरनेम लगाए, इसीलिए वो सीईओ बना है, इसलिए नहीं बना कि वो, वो कॉम्पिटेंट था।
तो एक्शन क्या होगा? हाथ आगे like Gita in action ये होना चाहिए कि अगर परिवार साथ में जुड़े हैं तो dhritrashtra को बोलना चाहिए भाई तेरा शेयर है, कंपनी में तेरा शेयर है, लेकिन काम कॉम्पिटेंट आदमी को करने दो, ऑपरेशंस कॉम्पिटेंट आदमी करेगा, तेरी ओनरशिप है, अगर मेरी ये प्रॉपर्टीज है, तेरी प्रॉपर्टी में रजिस्ट्री है, but the work should be done by a competent man, not you Duryodhan. अगर भाइयों में भी झगड़ा चल रहा है तो भाइयों को भी बोलना चाहिए कि हम लोग फैमिली है, हम लोग फैमिली का ओनरशिप में शेयर है, लेकिन प्रोफेशनल आदमी को आकर के इस कंपनी को चलाने दो। That is what happened between Baidyanath and Dabur. Dhritarashtra was more like Baidyanath, not Dabur. मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा कैसे। डाबर ने कभी भी अपने परिवार को टूटने नहीं दिया, सबकी अपनी शेयर होल्डिंग रखी, लेकिन प्रोफेशनल टॉप लीडरशिप को ला करके उनको दिया कि तुम कंपनी डाबर को चलाओ। पर बैद्यनाथ ने क्या किया, आपस में सब तोड़ लिया। dhritrashtra की इंटेलिजेंस नहीं थी। dhritrashtra के पास डील को स्ट्रक्चर करने के बहुत तरीके थे। क्या मेरी बात समझ आ रही है आपको? कैसे dhritrashtra डील को स्ट्रक्चर कर सकते थे? दुर्योधन तुमको क्यों चाहिए साम्राज्य? बोला पापा I want to enjoy, I want power, I want money, I want to celebrate, I want to relax. Okay Duryodhan, वो वैसे भी करा देते हैं, क्या टेंशन है तुमको? हाथा के लिए कैसे? अगर पांडव ज्यादा कॉम्पिटेंट हैं तो हम पांडवों से नेगोशिएट कर लेते हैं कि तुम ऑपरेशंस को रन करो, तुम साम्राज्य चलाओ, साम्राज्य को प्रॉफिटेबल बनाओ, प्रॉफिट का 10% रॉयल्टी इनकम दुर्योधन को दे दो, वो चुपचाप बैठ के खाता रहेगा। क्या मेरी बात समझ आ रही है? टेक्निकली दुबई ऐसे ही तो चला है ना पूरा, यूएई ऐसे ही रन हुआ है। वहां जो शेख हैं they are intelligent Duryodhans. हाथा के लिए कैसे? कोई भी आता है वहां, यूरोपियंस आते हैं, अमेरिकन आते हैं, इंडियंस आते हैं, बिजनेस करते हैं, शेख को बोलते हैं इसको पार्टनर बनाओ, ये पैसिव पार्टनर है, जो आपका रेवेन्यू होगा उसका 10% इसको देना पड़ेगा। What is he? He is an intelligent Duryodhan. He doesn't want to work, but he will make money, he will relax. तो dhritrashtra के पास कई तरीके थे, पर dhritrashtra का एक और नाम क्या है? इनडिसीजन। क्या नाम है? वो डिसीजन।